नमस्कार, मैं Prashant Raman Ravi और आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ आत्महत्या और ज़िंदगी के वास्तविक मायने के बारे में। आप सब जानते हैं कि कल एक बहुत ही दुखद घटना घटी कि 34 साल के एक बहुत ही प्रतिभाशाली अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत ने आत्महत्या कर ली। पैसा था, ग्लैमर था, नाम था, शोहरत था, वो सब कुछ था जिसके लिए सुशांत सिंह राजपूत ने एक लंबा और कठिन रास्ता तय किया था, संघर्ष किया था। लेकिन इन सब के बावजूद भी आखिर क्या हो गया कि उन्होंने आत्महत्या कर ली? बहुत सारे सवाल इस तरह की चीज़ें हमारे सामने छोड़ती हैं। आ, मेरे हाथ में माचिस की एक तिल्ली है, आ, इसे मैंने जलाया, ये जल रही है। इसे मैंने फूंक मार के अब बुझा दिया। इंसान की जो ज़िंदगी है ना, उसकी औकात इस माचिस की तिल्ली की तरह ही है। वो कभी भी ख़त्म हो सकता है, कभी भी जा सकता है। अनसर्टेनिटी जो है, अनिश्चितता इंसान के जीवन की सबसे बड़ी खूबसूरती भी है और सच्चाई भी है। लेकिन जब हम इस माचिस की तिल्ली को ना फूंक कर जब बुझा देते हैं ना, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि हमने इसको पूरी तरह से अभी जलने नहीं दिया, ये और जल सकती थी। वैसे ही जब कोई आत्महत्या करता है तो वो अपनी ज़िंदगी को एक तरह से फूंक मार के ख़त्म करता है, समाप्त करता है। यानी कि ये माचिस की एक तिल्ली, इसे एक मोमबत्ती आप जला कर देखो, उस मोमबत्ती से आप सैकड़ों मोमबत्ती जलाओ, उस सैकड़ों मोमबत्ती से आप हज़ारों मोमबत्ती जलाओ, उस हज़ारों मोमबत्ती से आप लाखों मोमबत्ती जलाओ। औकात छोटी सी है, लेकिन माचिस की एक तिल्ली ना लाखों मोमबत्तियों को रोशनी दे सकती है। वैसे ही हमारी ज़िंदगी है। हमारी ज़िंदगी छोटी भले ही है, कभी भी ख़त्म हो सकती है, लेकिन इस ज़िंदगी में हम लाखों करोड़ों लोगों की मुस्कुराहट की वजहें बन सकते हैं। और आत्महत्या ठीक वैसे ही कि जैसे माचिस को हमने पूरी तरह से जलने नहीं दिया, बुझा दिया, वैसे ही हमने ज़िंदगी को पूरी तरह से खिलने नहीं दिया, उसे ख़त्म कर दिया, मिटा दिया। अब सवाल ये उठता है कि आखिर कोई आत्महत्या क्यों करता है? आत्महत्या की ज़रूरत क्यों महसूस होती है उसे? ये तो सेलिब्रिटी स्टार है ना, सुशांत सिंह राजपूत हुए या मर्लिन मुनरो या गुरुदत्त, दुनिया में बहुत सारे ऐसे सेलिब्रिटी स्टार हुए जिन्होंने आत्महत्या की। लेकिन आम आदमी भी कई बार आत्महत्या कर लेता है, वो अपनी ज़िंदगी को ख़त्म कर देता है। इसकी वजह क्या हो सकती है? मुझे ऐसा लगता है कि दो तीन चीज़ें हैं। एक तो हमारे जीवन में कमी होती है किसी चीज़ की, एक सूनापन, एक खालीपन, जिसके चलते हम कई बार डिप्रेशन और स्ट्रेस आदि के शिकार हो जाते हैं। और दूसरी बात कि हम अब हमने अपनी ज़िंदगी में हमारा जो समाज है ना, उसने कुछ मानक तय कर दिए हैं। और वो मानक क्या है? सफलता की अंधी दौड़, भागते रहो भागते रहो, रन बिहाइंड द सक्सेस. बीच में ज़िंदगी कहाँ छूट जाती है हमसे? इंसान मशीन होकर के रह जाता है। सफलता के मानक तय कर दिए गए हैं कि ऊंची नौकरी, पैसा, ग्लैमर, शोहरत, बस इतनी सी बात है। और इंसान क्या करता है, उसको मेंटेन करने के चक्कर में, उसे और बढ़ाते रहने के चक्कर में वो कब मशीन बन जाता है और कब उसके हाथों से ज़िंदगी की खूबसूरती फिसल जाती है, उसे पता ही नहीं चलता है। और दूसरी बात क्या होती है कि हम इतने अकेले हो जाते हैं कई बार, जैसे कुकर के ऊपर सेफ्टी वॉल ना हो अगर, तो क्या होगा, फट जाएगा। हमारे इमोशंस को सुनने के लिए जिसके सामने हम एक्सप्रेस कर सकें अपने मन की बात, अपने दिल की बात, ऐसे कुछ खास चंद लोग होने चाहिए। वो चंद लोग कोई एक दोस्त भी हो सकता है, कोई एक ऐसा इंसान तो अपनी ज़िंदगी में हमें ज़रूर रखना चाहिए जिसके सामने हम जैसे हैं अंदर से ना, वैसे खुल करके बाहर आ सकें। मन किया रोने का रो लिया, मन किया मन की कोई बात कहने का तो कह लिया। और वो इंसान ऐसा हो जो बिना किसी जजमेंट के हमें बेशर्त उसी तरह से स्वीकार कर सके, अपना सके। तो जब हम खालीपन के शिकार होते हैं तो इसका एक मतलब ये भी होता है कि हमारे जीवन में कुछ खास और बहुत ज़रूरी रिश्तों के जो इमोशन शेयरिंग का जो मामला है, उसमें कहीं ना कहीं कोई ना कोई कमी आती है। दूसरी बात क्या है कि हम सक्सेस तो बहुत ऊंचाई पे पहुंच जाते हैं, बहुत सारी चीज़ें हम मान लेते हैं कि ये सक्सेस है, लेकिन उस सक्सेस के साथ हम कितने फिट हैं, हमारी जो इंटरनल जर्नी है उसको कैसे वो जस्टिफाई कर रही है, हम ये नहीं समझ पाते। मेरे प्यारे दोस्तों, हमें इन दो बातों का ख्याल रखना चाहिए। पहली बात कि हमारे अपने जीवन में कुछ ऐसे लोग हों जिनसे हम अपने मन की सारी बात कह सकें, और दूसरी बात कि हम भी किसी का सहारा बन सकें। आसपास के लोग, हमारे आसपास का आदमी जैसे भी है, उसे हम कोशिश करें कि उसी तरह से हम भरपूर प्यार दे सकें, स्वीकार कर सकें। कोई आत्महत्या करता है ना, तो एक तो गलती उसकी भी है, लेकिन आसपास के लोगों की भी जिम्मेदारी उतनी ही है कि काश हमने कभी किसी के कंधे पे हाथ रख के मुस्कुरा के कहा होता कि तुम्हें कभी भी लाइफ में कोई प्रॉब्लम हो ना, तो पहले मुझसे शेयर करना। क्या हम किसी का सहारा बन सकते हैं अपनी ज़िंदगी में? क्या हम किसी के लिए वो हो सकते हैं जो हम चाहते हैं कि हमारे लिए कोई हो? दोनों ही बातें हैं। दोस्तों, ज़रूरी है कि हम किसी और का सहारा बने और कोई और हमारा भी सहारा बने। ये दो तरफा मामला है।
इसकी बेहद ज़रूरत है। हम एक, हम बहुत इनसेंसिटिव होते जा रहे हैं। पंजाब में अभी एक सिंगर था, उसकी मौत हो गई और उसकी पत्नी लेके उसे घूमती रही और कोई उसे छूने तक, उसके पास तक नहीं आ रहा था, डर के मारे कि कहीं कोरोना ना हो जाए। मालूम है कि कोरोना की महामारी है, लेकिन इतनी भी असंवेदनशीलता क्या कि किसी की ज़रूरत है आपको और वहाँ पे आप खड़े नहीं हो पा रहे हैं। मेरी आप सबसे बहुत गुजारिश है कि ये ज़िंदगी माचिस की तिल्ली की तरह बेहद खूबसूरत है, है बहुत छोटी लेकिन है बहुत खूबसूरत। इसे भरपूर प्यार कीजिए। हम हमेशा ये सोचते हैं कि हमें ये नहीं मिला, हमें वो नहीं मिला, हमारे साथ ये हो गया, हमारे साथ वो हो गया, लेकिन हमें जो मिला है उसके लिए हम खुद को अप्रिसिएट नहीं करते। हमें शुक्रगुजार होना चाहिए ईश्वर का, जिन्होंने हमें इतनी सारी चीज़ें दी। हम अपने नीचे पलट के जब देखते हैं तो हमें पता चलता है कि और कितने सारे लोग हैं जो हमसे भी ज़्यादा ख़राब हालात में जीवन जी रहे हैं। इसलिए शिकायतें छोड़ करके ना, छोटी-छोटी खुशियों को हमें कैसे अपनाना है, हम इस बारे में सोचना चाहिए। हमें हमेशा दूसरों को प्यार देते रहने के बारे में सोचना चाहिए कि हम किसी का सहारा बन सकें, हम किसी को प्यार दे सकें, मोहब्बत दे सकें और किसी के कंधे पे हाथ रख के कह सकें ना, ऑल is well, सब ठीक होगा। और कोई हमारे साथ हो जो हमें ये कह सके ऑल is well, सब ठीक होगा। दोस्तों, ज़िंदगी की आखिरी महबूबा तो मौत है और हमें जाना भी वहाँ है, लेकिन वहाँ पहुँचने से पहले हम इस ज़िंदगी की खूबसूरती के तमाम आयामों में खुद को कितना खिला सकें, कितना महका सकें, कितना खूबसूरत बना सकें, ये हमारी जिम्मेदारी है। इसलिए मेरी आप सबसे अपील है कि अपनी रुचि को जिएं, किसी से अपनी तुलना ना करें। आप अपने आप में यूनिक हैं। हर एक इंडिविजुअल आदमी अपने आप में यूनिक है। पहले तो हमें अपने आप से प्यार करना सीखना है। हम अपने आप से भरपूर मोहब्बत करें। जब हम अपने आप से भरपूर मोहब्बत करेंगे तो हम ज़िंदगी को खूब भरपूर ढंग से जी सकेंगे और अपने आसपास के लोगों से भी हम उतनी ही मोहब्बत कर सकें। सफलता के ये मायने बिल्कुल भी नहीं है बहुत पैसा, बहुत नाम, बहुत शोहरत। सफलता के मायने ये है ना कि आपने ज़िंदगी कितने खूबसूरत ढंग से जी है और आपने अपनी वजहों से दूसरी की ज़िंदगी में कितनी मुस्कुराहटें भरी है। वो गाना आपने सुना है ना, किसी की मुस्कुराहटों पे हो निसार, किसी का दर्द मिल सके तो ले उठा, किसी के वास्ते हो तेरे दिल में प्यार, जीना इसी का नाम है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जब कभी भी ज़िंदगी में कोई भी नकारात्मक ख्याल आए ना, तो एक बार मुझसे बात करना प्लीज़। मुझे फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, कहीं भी एक बार मैसेज करना, I will talk to you. इस तरह के नकारात्मक ख्यालों को अपनी ज़िंदगी में कभी जगह न देना और कोशिश करना कि आप भी किसी का सहारा बन सको, किसी की रोशनी बन सको और इस खूबसूरत ज़िंदगी को हम सब एक दूसरे के साथ मिल बांट कर, खुशियों के साथ, मस्ती के साथ झूमें, गाएं, नाचें और इस जीवन का मज़ा लें। हम सब एक नकारात्मक माहौल का हिस्सा हो गए हैं इस कोरोना की महामारी में। उन सब के साथ आप प्यार बांटिए। और हाँ, लगता है कि एक पॉजिटिव संदेश सबको फैलाना चाहिए, सब में बांटना चाहिए, तो आप मेरा ये वीडियो अपने उन हर चाहने वालों को भेजिए जिनसे आप बहुत प्यार करते हैं और उन्हें लिखिए कि आप उन्हें खोना नहीं चाहते हैं। मुस्कुराते रहिए। Thank you, thank you so much.